हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल एवरी डे न्यू में। दोस्तों, जैसा कि रेलवे की तरफ से आज यानी 5 सितंबर के डेट में एक लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें से चेयरमैन की तरफ से दोस्तों रेलवे के एग्जाम्स की डेट अनाउंसमेंट की गई, जहां पे ये बताया गया कि रेलवे के जो भी एग्जाम्स है 15 दिसंबर से सीबीटी एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, इसका अनाउंसमेंट कर दिया गया है। अभी फ्रेंड्स मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से भी लेटेस्ट ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है, नोटिस जारी कर दी गई है। तो आइए फ्रेंड्स पूरी ऑफिशियल अपडेट को देखते हैं और इसी वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आरआरबी एनटीपीसी छात्रों के एप्लीकेशन स्टेटस के बारे में और बात करेंगे कि क्या एनटीपीसी का एग्जाम सबसे पहले कंडक्ट होगा या फिर आरआरसी ग्रुप डी का एग्जाम होगा पहले, या फिर मिनिस्टेरियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम पहले कंडक्ट करवाया जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक आप लोग जरूर देखिएगा और जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। तो ये रही फ्रेंड्स ऑफिशियल नोटिस जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से आ चुकी है और पीआईबी में दोस्तों इसको पब्लिश भी कर दिए गए हैं। देखिए, India railways to start computer based test यानी CBT for notified vacancies from fifteenth December 2020। यानी फ्रेंड्स रेलवे के अंतर्गत जो भी नोटिफाइड वैकेंसी है उसकी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी एग्जाम 15 दिसंबर 2020 से रेलवे स्टार्ट कर रही है, यानी शुरू हो रहे हैं। पोस्टेड ऑन देखिए आज ही का डेट है 5 सितंबर 2020 6:59 PM by PIB Delhi. यहाँ से पूरी खबर को देखिए। India railways is going to start computer based test for notified vacancy from fifteenth December 2020, यानी 15 दिसंबर 2020 से दोस्तों आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया, वहां भी रेलवे चेयरमैन के द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया था कि 15 दिसंबर से जो भी आपके एग्जाम बचे हुए हैं, चाहे मिनिस्टेरियल कैटेगरी का बचा हो, ग्रुप डी का बचा हो, एनटीपीसी का बचा हो, जो नोटिफाइड वैकेंसी है 15 दिसंबर से वो लोग एग्जाम स्टार्ट करने जा रहे हैं। Indian railways had notified three types of vacancy, तीन टाइप की वैकेंसी को यहाँ पे नोटिफाई किया गया है रेलवे की तरफ से। These were 35,208 for NTPC non technical popular categories like goods guard, office clerk, इसके बाद कॉमर्शियल क्लर्क एक्सेट्रा, बहुत सारे पोस्ट हैं दोस्तों इसमें। इसके बाद सोलह सौ तिरसठ for isolated and ministerial category जिसमें स्टेनोग्राफी का पोस्ट है, टीचर्स एक्सेट्रा ये सब का पोस्ट है। इसके बाद एक लाख तीन हजार सात सौ उनहत्तर फॉर लेवल वन वैकेंसी जिसमें ट्रैक मेंटेनर का पोस्ट है, पॉइंट्समैन और भी ग्रुप डी के जो पोस्ट हैं अलग अलग फ्रेंड्स हेल्पर ये सब के सारे पोस्ट यहाँ पे नोटिफाइड किए गए हैं। In all RRBs had notified a total of 1.40 lakh such vacancies for NTPC categories, level 1 post and isolated and miscellaneous category. तो सभी को मिला के दोस्तों एक लाख चालीस हजार वैकेंसी है जिसकी दोस्तों अभी एग्जाम लेनी बाकी है। Against the above vacancies RRB had received more than 2.40 crore applications और इन सभी वैकेंसी पे दोस्तों टोटल 2.40 करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। The computer based test CBT for above vacancy had to be Deferred due to COVID-19 pandemic and resultant lockdown which was imposed throughout country. और दोस्तों इनके एग्जाम्स पहले ही कंडक्ट होते, लेकिन यहाँ पे कोविड नाइन्टीन सिचुएशन को देखते हुए और बाकी दोस्तों यहाँ पे इम्पोज किए गए लॉकडाउन टाइम टू टाइम, इसको देखते हुए यहाँ पे कैंसिल किए गए थे, पोस्टपोन किए गए थे, ये यहाँ पे रेलवे की तरफ से बताए जा रहे हैं। आगे बताया गया है scrutiny of the applications had been completed but the process of further examination had go delayed due to COVID related restriction. बड़ी खबर है फ्रेंड्स, यहाँ पे कई छात्रों के सवाल आते रहते हैं कि एप्लीकेशन स्टेटस कब तक जारी किए जाएंगे, क्या स्क्रूटनी फॉर्म की हुई है या फिर नहीं। तो देखिए पहले के भी अपडेट में आपको बताया था कि दोस्तों यहाँ पे आपकी जो एप्लीकेशन स्टेटस है उसकी स्क्रूटनी सभी कैंडिडेट के ही हो चुकी है। तो जो यहाँ पे दोस्तों डेढ़ से दो मंथ का समय लग जाता था रेलवे ऑफिशियल को स्क्रूटनी करने में सारे कैंडिडेट के फॉर्म को कि किनके फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं, किनके फॉर्म एक्सेप्ट हुए हैं, ये समय अब नहीं लगने वाले हैं क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे सारे स्क्रूटनी एप्लीकेशन के हो चुके हैं। तो जैसे ही टेंडर फाइनल होते हैं दोस्तों, एग्जामिनेशन कंडक्टिंग एजेंसी फाइनल होती है, सबसे पहले एप्लीकेशन स्टेटस ही आपकी जारी करवा दी जाएंगी। तो यहाँ पे स्क्रूटनी फॉर्म की हो चुकी है और बाकी थोड़े बहुत जो प्रोसेस इसमें बचे हुए थे जो कि कोविड नाइन्टीन सिचुएशन के कारण यहाँ पे रुके हुए थे। इसके बाद आगे बताए गए हैं RRBs of railways are committed to hold the CBT for all the notified vacancies and have been actively assessing the ground situation imposed due to pandemic. Pandemic के कारण यहाँ पे दोस्तों होल्ड पे रखा गया था जो भी आपके एग्जाम होने वाले थे इन सभी नोटिफाइड वैकेंसी की। Now that experience of conduct examination for the JEE and IITs and NEET is there, it was felt that railways too can start the process which had to be stopped due to COVID-19 pandemic. जिस प्रकार से फ्रेंड्स जेई का एग्जाम कंडक्ट किया जा रहा है, आईआईटीज का एग्जाम कंडक्ट किया जा रहा है और नीट का एग्जाम कंडक्ट किया जा रहा है इस कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में भी, और यहाँ पे बिना रुके दोस्तों, बिना कोई प्रॉब्लम हुए यहाँ पे सभी कैंडिडेट के एग्जाम्स हो रहे हैं, प्रॉपरली हो रहे हैं, एज इट इज हो रहे हैं। तो इसी को देखते हुए दोस्तों, इसी के तर्ज पे रेलवे ने भी ये डिसाइड किया है कि जितने भी यहाँ पे एग्जाम्स बचे हुए थे रेलवे के, वो यहाँ पे अब स्टार्ट किए जाएंगे। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में भी खासा ध्यान रखें दोस्तों, यहाँ पे सावधानी पूर्वक एग्जाम आपके कंडक्ट अब किए जाने हैं। SOPs for conduct of examination of this magnitude are being framed. दोस्तों जो भी एग्जाम्स कंडक्ट होती है उसके रिगार्डिंग एसओपी जारी की जाती है कि कौन-कौन से नियम आपको फॉलो करने होंगे, जो एग्जामिनेशन कंडक्टिंग एजेंसी होंगी उनको क्या फॉलो करने होंगे, स्टूडेंट को क्या-क्या फॉलो करने होंगे, सेंटर्स को क्या-क्या फॉलो करने होंगे। तो वो जो एसओपीज होंगे उसका यहाँ पे फ्रेमिंग चल रहा है, किस प्रकार से बनाया जाए, किस प्रकार से रूल्स रहे, वो लोग फ्रेम कर रहे हैं। Norms of social distancing and other protocols prescribed by the various central and state state authorities need to be followed which are essential in the interest of safety of candidate. तो कैंडिडेट की सेफ्टी को देखते हुए, स्टाफ की सेफ्टी को देखते हुए जो भी यहाँ पे एसओपी जारी किए गए हैं, जो भी rules and regulation state government या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जारी किए गए हैं, उसको सभी कैंडिडेट को फॉलो करने होंगे, जिसमें बेसिक मास्क कैंडिडेट को लगा के ही जाने होंगे। इसके बाद प्रॉपर सैनिटाइजेशन का उपयोग करने होंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का यहाँ पे पालन करना होगा।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आगे मेंशन किया गया है, railway now proposes to commence first stage online computer based test from fifteenth December 2020। यानी फ्रेंड्स रेलवे अब यहाँ पे कमेंस कर चुकी है कि फर्स्ट स्टेज यानी सीबीटी वन जो एग्जाम आपके होने वाले हैं 15 दिसंबर 2020 से ही होने वाले हैं। And necessary action has been initiated in this regard, और नेसेसरी एक्शन यहाँ पे इनिशिएटेड कर दिए गए हैं। तो बहुत बड़ी अपडेट है फ्रेंड्स, बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि रेलवे चेयरमैन की तरफ से जो एग्जाम डेट की अनाउंसमेंट की गई वो अभी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से अपडेट आ चुके हैं, पीआईबी में इसको पब्लिश भी कर दिया गया है और बहुत ही कम समय आप लोग के पास बचा है, तो सीरियसली प्रिपरेशन जारी रखें। मुश्किल से देखा जाए फ्रेंड्स तो सितंबर मंथ आपके पास बचा है, इसके बाद अक्टूबर मंथ, इसके बाद नवंबर मंथ, यानी तीन मंथ, और उधर दिसंबर में देख लीजिए तो पंद्रह दिन, यानी दोस्तों मुश्किल से तीन मंथ पंद्रह डेज आपके पास बचे हैं एग्जाम्स की प्रिपरेशन करने के लिए। और अभी जिस प्रकार से अनाउंसमेंट, अ, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से की गई है या फिर चेयरमैन की तरफ से यहाँ पे बताए गए हैं, उसी के अकॉर्डिंग हमें चलने हैं, उसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन अपना जारी रखना है। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं हम लोग अंत में कि क्या यहाँ पे एग्जाम सबसे पहले एनटीपीसी का कंडक्ट करवाया जाएगा या फिर मिनिस्टेरियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का करवाया जाएगा या फिर ग्रुप डी का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले ही बता दिए गए थे रेलवे की तरफ से कि जो यहाँ पे ग्रुप डी का एग्जाम होगा या फिर एनटीपीसी का एग्जाम होगा या फिर मिनिस्टेरियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम होगा, तो इनके लिए अलग से ही ईसीए टेंडर फ्लोट किया जाएगा, जारी किया जाएगा और जो भी एग्जाम वेंडर यहाँ पे फाइनलाइज किया जाएंगे वही एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। अभी बात करें फ्रेंड्स तो एनटीपीसी का ईसीए टेंडर ये लोग जारी किए हैं जो कि फाइनल होने अभी बाकी है और होपफुली जिस प्रकार से बताए गए हैं पंद्रह दिसंबर एग्जाम स्टार्ट होने का डेट, तो इस बीच हो सकता है फ्रेंड्स कि ईसीए टेंडर ये लोग फाइनल करवा लें। तो ईसीए टेंडर एनटीपीसी का जारी करवा चुके हैं, मिनिस्टेरियल कैटेगरी का जारी करवा चुके हैं, लेकिन आरआरसी ग्रुप डी का जो एक लाख पोस्ट पे भर्ती होने वाली है इसके दोस्तों अलग से ही टेंडर जारी किए जाएंगे और इसका टेंडर का कोई अभी तक अता पता नहीं है, कोई अपडेट नहीं आए हैं। तो टेंडर नहीं आएंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे और लेट ग्रुप डी वाले छात्रों को लग सकते हैं। तो जो यहाँ पे पंद्रह दिसंबर का डेट यहाँ पे टेंटेटिव बताए जा रहे हैं, ज्यादा चांस है फ्रेंड्स कि मिनिस्टेरियल आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम सबसे पहले स्टार्ट हो, क्योंकि देखिए इसका एग्जाम मुश्किल से तीन से चार दिनों में ही कंडक्ट करवा लिया जाएगा। बहुत कम पोस्ट पे वैकेंसी निकली है और बहुत कम लोग इसके लिए एलिजिबल होते हैं और ऐसा नहीं होता है रेलवे में कि लगातार सभी एग्जाम एक साथ ही स्टार्ट किए जाएं। रेलवे में एक बार में एक ही कैटेगरी के एग्जाम कंडक्ट करवाए जाते हैं, इसके बाद दूसरे कैटेगरी के एग्जाम होते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स कई छात्र ऐसे होते हैं जिनके पास मल्टीपल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होते हैं और रेलवे के विभिन्न तरह के फॉर्म एक ही साथ फिलअप कर चुके होते हैं। तो जिस प्रकार से अभी नोटिस है ये फ्रेंड्स, जिस प्रकार से अनाउंसमेंट किए गए हैं जिसमें ये बात क्लियर नहीं है कि पंद्रह दिसंबर से कौन से एग्जाम पहले स्टार्ट होंगे, तो ज्यादातर चांसेस है फ्रेंड्स, मोस्ट चांसेस है कि आपका आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम पहले स्टार्ट किया जा सकता है या फिर मिनिस्टेरियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम कंडक्ट किया जा सकता है। ग्रुप डी में दोस्तों और भी लेट लग सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे भी एक इंडिकेशन के टाइप बताया गया है, first stage online computer based test. अब दोस्तों ग्रुप डी में बात करें तो ग्रुप डी में सिर्फ और सिर्फ एक सीबीटी का एग्जाम होता है, इसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी होता है और जितने मार्क्स कैंडिडेट के होते हैं उस प्रकार से इनको जॉब दे दी जाती है। कुछ इस प्रकार से फर्स्ट स्टेज, सेकेंड स्टेज, थर्ड स्टेज का एग्जाम नहीं होता, सिर्फ एक सीबीटी होती है। लेकिन एनटीपीसी में आपका फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज इस प्रकार से होंगे। तो यहाँ पे ज़्यादा चांसेस अभी है फ्रेंड्स कि मिनिस्टेरियल कैटेगरी का एग्जाम कंडक्ट किया जाए और यहाँ पे जल्द से जल्द ही आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाए, क्योंकि तीन से चार दिन ही लगेंगे, बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं मिनिस्टेरियल कैटेगरी में। और यहाँ पे तुरंत बाद ही एनटीपीसी का एग्जाम स्टार्ट करवा दिया जाएगा। जैसे ही इसी टेंडर फाइनल होते हैं फ्रेंड्स, जल्द से जल्द आपके एग्जाम शेड्यूल आ जाएंगे, एप्लीकेशन स्टेटस जारी करवा दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ आप लोग जरूर शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई भी दोस्तों अपडेट आती है सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।